जैसा कि हम लोग एक्स लिंक्ड रिसेसिव ट्रेट्स को देख रहे हैं, तो इसमें जो एक एग्जांपल है हमारे पास वो हीमोफीलिया की है, जबकि जो दूसरी एग्जांपल है वो colour blindness है। Color blindness जो है इसको समझने से पहले हमें थोड़ा सा ये देखना होगा कि हमारा विजन जो है वो कैसे काम करता है और किन सेल्स की मदद से हम देखते हैं और इसका प्रोसीजर क्या होता है। तो हमारा जो नॉर्मल विजन है वो ट्राइक्रोमेटिक विजन होता है। ट्राइक्रोमेटिक विजन जो है इसका मतलब ये है कि हमें सिर्फ तीन कलर्स जो हैं बेसिक वो नज़र आते हैं और इन कलर्स को कंबाइन करते हुए हम मुख्तलिफ रंग बना के उनको देखते हैं। हमारे पास तीन तरह के कोन सेल्स होते हैं जो कि तीन बेसिक कलर्स को सेंस कर सकते हैं। इनमें से एक कोन सेल्स जो हैं वो सिर्फ रेड कलर को जो है वो आइडेंटिफाई कर सकते हैं, जबकि सेकंड टाइप जो है वो ग्रीन को और थर्ड टाइप जो है वो ब्लू कलर को सेंस कर सकती है। और क्योंकि हम सिर्फ बेसिक थ्री कलर्स को देख सकते हैं, इसीलिए जो हमारा विजन होता है इसको हम ट्राइक्रोमेटिक विजन का नाम देते हैं। हमारे पास तमाम जो कोन सेल्स मौजूद होते हैं इनके पास स्पेसिफिक लाइट एब्जॉर्बिंग प्रोटीन मौजूद होती है जिसको हम opsins का नाम देते हैं। और ऐसे जीन्स जो कि रेड और ग्रीन कलर के opsins बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं वो एक्स क्रोमोसोम्स के ऊपर मौजूद होते हैं। Color blindness की जो हमारे पास टाइप्स हैं वो हमारे पास dichromat आता है और monochromat आता है। dichromat ऐसे विजन को कहा जाता है जिसमें इंसान जो है वो सिर्फ टू कलर्स को परसीव कर सकता है, हम सिर्फ दो रंग देख सकते हैं जबकि तीसरा रंग जो है वो हमें नज़र नहीं आ पाता। और monochromat जो है ये एक ऐसी colour blindness होती है जिसमें इंसान बेसिक तीन कलर्स में से सिर्फ एक कलर को देख सकता है जबकि दो कलर्स जो हैं वो उसको नज़र नहीं आ रहे होते। तो अगर हम dichromat की डिटेल्स देखें तो इसमें हमारे पास protanopia आ जाता है और ये ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनको रेड कलर की ब्लाइंडनेस होती है और ये रेड कलर को नहीं देख पाते हैं। इसी तरह से इसकी जो सेकंड टाइप है वो deuteranopia है। ये ऐसे पेशेंट्स होते हैं जो कि ग्रीन कलर को नहीं देख पाते हैं। ये कौन सी ब्लाइंडनेस है? ये green blindness होती है। जबकि थर्ड वन जो है वो tritanopia, ये हमारे पास ब्लू कलर की ब्लाइंडनेस है। इन पेशेंट्स में जो ब्लू कलर को सेंस करने वाली कोन्स होती हैं वो काम नहीं कर पाती हैं। इसी तरह से जो monochromat होते हैं इनमें ये बेसिकली ट्रू कलर ब्लाइंड इनको कहा जाता है क्योंकि ये ऐसे पेशेंट्स होते हैं जो सिर्फ एक कलर को परसीव कर सकते हैं और दो कलर जो हैं वो इनको नज़र नहीं आते हैं। तो इनमें से जो है हमारे पास blue cone monochromacy जो है, यानी कि सिर्फ ब्लू कलर का नज़र आना, ये जो है ये एक्स लिंक्ड रिसेसिव ट्रेट है जो कि हमारा मेन टॉपिक है। और इन पेशेंट्स के अंदर रेड और ब्लू कोन सेल्स जो होते हैं वो एब्सेंट होते हैं। और इसी तरह से हम याद रखने के लिए यहाँ पे एक दफ़ा दोबारा लिख लेते हैं कि protanopia जो है ये कौन सी कलर की ब्लाइंडनेस है, ये रेड कलर की ब्लाइंडनेस है। deuteranopia जो है ये ग्रीन कलर की ब्लाइंडनेस है और tritanopia जो है ये ब्लू कलर की ब्लाइंडनेस है। और क्योंकि monochromat जो है ये भी एक्स लिंक्ड रिसेसिव ट्रेट है, तो ये कैसे पास करेगी, मैटरनल ग्रैंडफादर से डॉटर में जाएगी और डॉटर से फिर सन में आ जाएगी। तो जैसा कि आप जानते हैं कि जो बीमारी इस तरह से ट्रेवल करती है उसको हम क्या कहते हैं, वो कौन सा पैटर्न है, वो जिगजैग पैटर्न है। और ये भी जो बीमारी है ये ज़्यादा कॉमन किस में होगी, ये ज़्यादा कॉमन मेन में होगी। नेक्स्ट हमारे पास एक एक्टिविटी आ जाती है जिसमें हमें ये बताया गया है कि सेक्स लिंक्ड रिसेसिव ट्रेट जो है एक कैपिटल सी है और एक स्मॉल सी है। कैपिटल सी जो है ये नॉर्मल है, जबकि स्मॉल सी जो है ये red blindness कॉज करती है। तो यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि एक नॉर्मल वुमेन है, नॉर्मल वुमेन है उस father was red colour blind, जिनके जो फादर थे वो कलर ब्लाइंड थे, और इनकी शादी हो गई किसके साथ, कलर ब्लाइंड पर्सन के साथ ही। तो यहाँ पे हम ये देख लेते हैं कि इनकी जो मदर हैं वो क्या थी, वो नॉर्मल थी, इनकी आपस में शादी हुई और इनसे जो आगे बेटी हुई वो नॉर्मल है और इसकी आगे से फिर शादी हुई एक डिजीज़ पर्सन के साथ। तो हाँ, यहाँ पे बेसिकली हमने तीन पेडिग्रीज को देखना है, तीन नस्लों को देखना है। ये हमारे पास पेडिग्री वन है, ये पेडिग्री टू है और यहाँ पे जो है वो पेडिग्री थ्री आएगी। और क्वेश्चन ये है कि जो आने वाली अगली नस्ल होगी उसके अंदर क्या चांसेस हैं कि वो कलर ब्लाइंड होंगे। तो हमें इनकी फिनोटाइप तो पता है, तो सबसे पहले हम इनकी जीनोटाइप जो है वो देखने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे अगर हम देखें तो ये क्या होगा, ये एक्स और वाई होगा और ये स्मॉल सी होगा, जबकि ये एक्स और एक्स होगा और ये कैपिटल सी होगा। और हम थोड़ा सा जो कलर है उसको डिफरेंट करेंगे ताकि कैपिटल सी को इजीली पहचान सकें। यहाँ पे हम कैपिटल सी को येलो से लिखेंगे और स्मॉल सी को हम ब्लू से ही लिखेंगे। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो मदर से हमेशा क्या आता है, तो यहाँ पर अगर हम देखें तो मदर से नॉर्मल एलील आएगी, तो ये क्या हो जाएगा एक्स कैपिटल सी, जबकि फादर से colour blindness वाली एलील आएगी, यानी कि एक्स और स्मॉल सी। तो यहाँ पे हमें ये पता चला कि ये जो नॉर्मल मदर है ये बेसिकली कैरियर है और इनकी जो है वो शादी हुई है ऐसे बंदे के साथ जो कि कलर ब्लाइंड है। तो इनके आगे जो ऑफस्प्रिंग बनेंगे उनके अंदर क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, कितने परसेंट चांसेस हैं कि वो कलर ब्लाइंड होंगे। तो यहाँ पर आसान तरीका तो यही है कि हम क्या करें, पनेट स्क्वायर जो है उसको बना लें। यहाँ पे जो हमारे पास एलील्स आएंगी वो एक्स स्मॉल सी और वाई आ जाएंगी, जबकि यहाँ पे एक्स कैपिटल सी और एक्स स्मॉल सी आ जाएंगे। यहाँ पे हम देखें तो एक्स कैपिटल सी और एक्स स्मॉल सी आ जाएगा, जबकि इधर एक्स कैपिटल सी वाई आ जाएगा और यहाँ पे X small C X small C आएगा और यहाँ पर एक्स स्मॉल सी और वाई आ जाएगा। तो ये दोनों जो पर्सन हैं ये नॉर्मल होंगे, जबकि ये दोनों पर्सन जो हैं ये कलर ब्लाइंड होंगे। तो इसका मतलब ये है कि 50% जो हैं वो नॉर्मल होंगे और 50% जो हैं वो क्या होंगे, कलर ब्लाइंड होंगे। तो हमारा जो आंसर आएगा वो आएगा कि 50% जो बच्चे हैं वो क्या होंगे, कलर ब्लाइंड होंगे, और जो 50% हमारे पास बच्चे हैं वो क्या आ जाएंगे, नॉर्मल आ जाएंगे। नेक्स्ट हमारे पास एक छोटा सा टॉपिक है टेस्टिकुलर फेमिनाइजेशन सिंड्रोम का। आ, ये एक ऐसा सिंड्रोम है जो कि बहुत ज़्यादा रेयर है और एक्स लिंक्ड रिसेसिव ट्रेट है। इसमें क्या होता है कि जो पर्सन इफेक्ट होता है इस ट्रेट से, उसके पास जो क्रोमोसोम्स होते हैं वो नॉर्मल क्रोमोसोम्स होते हैं मेल वाले, जो कि एक्स और वाई क्रोमोसोम है। लेकिन जो tfm gene है, टेस्टिकुलर फेमिनाइजेशन म्यूटेंट जीन जो है, इनका एक्स क्रोमोसोम के ऊपर वो इनको डेवलप कर देता है फिजिकली फीमेल्स के अंदर। यानी कि ये ऐसे इंडिविजुअल्स होते हैं जिनका जो क्रोमोसोमल सेट है वो तो मेल्स वाला होता है, लेकिन जो फिजिकल अपीयरेंस होती है, जो इनकी बॉडी होती है वो कौन सी होती है, फीमेल्स की होती है। तो फीमेल्स की बॉडी है तो इसलिए इनके पास क्या होगा, इनके पास ब्रेस्ट मौजूद होंगे, फीमेल जेनिटेलिया होगा, यानी कि जो इनके पास सेक्सुअल पार्ट्स हैं वो सारे फीमेल्स वाले होंगे, और ब्लाइंड वेजाइना होगी जिसके अंदर किसी किस्म का कोई यूट्रस मौजूद नहीं होगा। इसके अलावा इनके पास डीजनरेटिव टेस्टिस भी मौजूद होंगे, लेकिन वो आउटसाइड द बॉडी नहीं होंगे नॉर्मल मेल्स की तरह, बल्कि वो इनसाइड एब्डोमेन जो है मौजूद होंगे। ऐसे इंडिविजुअल्स जो हैं इनकी ज़िंदगियों में इनकी शादियां भी हो जाती हैं, लेकिन ये क्या होते हैं, ये स्टीराइल होते हैं, इनके आगे से बच्चे पैदा नहीं हो सकते क्योंकि ये जीनोटिपिकली मेल हैं, फीमेल नहीं हैं। और आपने जो है वो अक्सर सुना भी होगा कि ऑपरेशन हुआ और लड़की जो है वो लड़का बन गई, तो वो इसी तरह के केसेस होते हैं जिसमें जो फीमेल्स हैं वो मेल के अंदर कन्वर्ट हो जाती हैं, क्योंकि वो पहले से ही जीनोटिपिकली मेल हैं, जबकि उनकी जो फिज़िकल अपीयरेंस है वो सिर्फ क्या है, फीमेल वाली है। ये जो है ये एक एंड्रोजन इनसेंसिटिविटी सिंड्रोम है और मेल सेक्स हार्मोन टेस्टोस्टेरोन जो होते हैं इनका इनके ऊपर कोई भी असर नहीं होता।